बहुत से लोग यह नहीं जानते हैं कि पैर में काला धागा बांधने के क्या फ़ायदे होते हैं। लगभग 90% लोग या 99% लोग नहीं जानते हैं कि पैर में काला धागा क्यों बांधा जाता है। अक्सर आपने बहुत सारे लोगों को अपने पैरों में काला धागा बांधते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आपको मालूम है कि आखिर लोग अपने पैरों में काला धागा क्यों बांधते हैं? दरअसल बहुत सारे लोग अपने पैरों में काले रंग का धागा फैशन के तौर पर भी बांधते हैं, लेकिन जो लोग धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं उनके पैर में काला धागा बांधने का बहुत महत्व होता है। ऐसे में यदि आपको मालूम है कि लोग अपने पैरों में काला धागा क्यों बांधते हैं या नहीं पता है, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आखिर लोग अपने पैरों में काला धागा क्यों बांधते हैं, काला धागा बांधने के क्या फ़ायदे होते हैं। पैर में काला धागा बांधने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। आपने बहुत सारे लोगों को पेट दर्द की शिकायत के बारे में सुना होगा। दरअसल उनको पेट दर्द की समस्या तब होती है जब उनकी नाभि टहल जाती है और उनके पेट में असहनीय दर्द शुरू होने लगता है। बहुत से लोगों का ऐसा मानना होता है कि नज़र के कारण पेट दर्द होता है। ऐसे में वो लोग अपने पैरों में काला धागा बांधते हैं। लोगों ने अपने दोनों पैरों के अंगूठों में काला धागा बांधने तो उनको पेट में दर्द की समस्या से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए जब भी यदि आपको पेट दर्द की समस्या उत्पन्न हो तो अपने अंगूठे में आप काला धागा बांध सकते हैं पैरों के। यदि यदि आप दिन भर मशीन की तरह काम करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको अपने पैरों में दर्द ज़रूर महसूस होगा, क्योंकि शरीर भी एक समय के बाद जवाब दे देता है और उसे भी थोड़ा आराम की ज़रूरत होती है। इसलिए यदि ज़्यादा काम करने की वजह से आपको अपने पैरों में दर्द महसूस हो तो आप अपने पैरों में काला धागा बांध लें। ऐसा करने से आपके पैरों का दर्द कम हो जाएगा। यह बात शास्त्रों में भी उल्लेखित है। इसलिए पैरों के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप अपने पैरों में काला धागा बांध सकते हैं, जिससे आपके पैरों के दर्द का आपको आराम मिलेगा। पैरों में चोट लगने पर कभी-कभी वो जल्दी ठीक नहीं होते। चाहे उस चोट को ठीक करने के लिए आपने बहुत सारी दवाइयाँ या उपाय किए हों, लेकिन वो जिद्दी चोट जल्दी ही ठीक ना होने का नाम नहीं लेती। ऐसे में आप अपने पैरों को जल्दी ठीक करने के लिए पैरों में काला धागा बांध लें, क्योंकि पैरों में काला धागा बांधने पर आपके पैर का चोट बहुत ही जल्दी ही ठीक हो जाएगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, यह कुछ कारण होते हैं जो कि हमारे धार्मिक शास्त्रों से जुड़े हैं। इसलिए बहुत से लोग अपने दाएं पैर में काला धागा बांध लेते हैं। अगर आप काला धागा बांधना चाहते हैं तो मंगलवार के दिन या फिर शनिवार के दिन बांधें, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि मंगलवार का दिन बजरंगबली का होता है और शनिवार का दिन शनिदेव का होता है, इसलिए शनिदेव को काला रंग अति प्रिय होता है। इसलिए यदि आप अपने जीवन में सुखी रहना चाहते हैं तो आप शनिवार या मंगलवार के दिन ही अपने पैरों में काला धागा बांधें। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव। अगर आपको मेरे वीडियो द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी।